Good morning dear students. Dear students, हम लोग पिछली क्लास में कुछ एक्टिविटी के बारे में डिस्कस किए थे। आज हम न्यू पेज पे कुछ नई चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, आपको यहाँ पर पिक्चर वन और पिक्चर टू दिख रही होगी। ओके, तो आपको इन पिक्चर्स को अच्छे से देखना है। ये पिक्चर वन है, ये पिक्चर टू है। ओके, तो पिक्चर वन में कुछ अलग प्रकार के बीज दिखाए गए हैं और पिक्चर टू में कुछ अलग प्रकार के बीज दिखाए गए हैं। ओके, तो आपको यहाँ पर इन दोनों के डिफरेंस के बारे में देखना है। फर्स्ट वन is, in pictures को आपको अच्छे से देखना है, ऑब्जर्व करना है, समझना है। Okay, so first one is, first में एक पॉइंट दिया गया है कि have you ever seen any seed that can fly. क्या कभी आपने कोई, क्या कभी आपने कोई ऐसा बीज देखा है जो उड़ सकता है? ओके, तो उसके बारे में आपको बताना है। Okay, then what is it called in your area. It means that उस बीज को आपके एरिया में, आपके क्षेत्र में क्या बोलते हैं। ओके, ये दो क्वेश्चंस हो गए। Third one is look at your seed collection. आपने भी जो जितने बीज इकट्ठे किए हुए थे उनको आपको देखना है, गैस, और आपको, अ, अनुमान लगाना है। Okay, guess how many of, uh, these those could have travelled by flying. आपको उनमें से अनुमान लगाना है कि उतने बीजों में से कितने उड़कर एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। ओके, then ये आपके तीन क्वेश्चंस थे। ओके, तीनों क्वेश्चंस को मैंने आपको समझा दिया है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, अ, इसी के बारे में थोड़ा कुछ आगे डिस्क्राइब किया गया है कि look at picture two, picture दो पर आपको देखना है। Okay, this seed can not fly. जो पिक्चर दो में जो भी बीज बताया गया है वो उड़ नहीं सकता है। ओके, देखें आप, इस तरीके के बीज आपने भी गांव में देखे होंगे। ओके, तो जो, अ, आपको दिख रहा होगा उस पे से कुछ हल्के हल्के रुए टाइप के दिख रहे हैं वो बीज के ऊपर। ओके, जब आप उनको छूते हो तो हल्का सा वो आपके, अ, उंगलियों में चुभ जाते हैं। ओके, और इस वाली पिक्चर में आपको दिख रहे होंगे कुछ बीज जो, अ, कपास टाइप का लग रहा है आपको, रुई जैसे दिख रही हैं, तो वो रुई एक जगह से दू-, दूसरी जगह उड़ती है ना, तो इस टाइप का ये आपको यहाँ पर ये, ये बीज दिख रहा है। ओके, तो ये जो पिक्चर दो में जो बीज हैं वो उड़ नहीं सकते हैं, but can still travel by sticking on to the fur of animals. Okay, fur means हम बोल सकते हैं जानवरों की चमड़ी या जो खाल बोलते हैं हम जिसको। ओके, तो This seed can not fly, ये वाला जो बीज है वो उड़ नहीं सकता, but it can still travel by sticking on the on to the fur of animals और on our cloth clothes. It means that ये जो बीज हैं ये उड़ तो नहीं सकते हैं, बट ये जानवरों की खाल पर या तो चिपक के एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं या फिर हमारे कपड़ों में ये चिपक कर आ जाते हैं। जैसे आपने कभी भी खेत पे जब जा-, आप जाते हैं तो आपने देखा होगा कि कई सारे बीज ऐसे रहते हैं कि आपके, अ, पैंट पर चिपक के आ जाएं वो, ओके, तो आप फिर उनको निकाल के एक जगह से दूसरी जगह फेंक देते हो वो, तो वो भी ट्रैवल हुए, वो एक जगह से दूसरी जगह ऐसे पहुंचे। या फिर आपने देखा होगा आपके घर में जानवर होंगे, गाय बैल भैंस या फिर डॉग्स होंगे, कुत्ते होंगे, तो जब वो कहीं जाते हैं तो उनकी स्किन पे भी बहुत सारे बीज लगे हुए रहते हैं। तो वो भी जब वो जिस जगह से होकर आते हैं फिर वो दूसरी जगह में भी हो सकता है वो बीज गिर जाएं, ओके, जब वो खुजलाते हैं तो, तो इस तरीके से वो जानवरों के माध्यम से भी एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल होते हैं, पहुंचते हैं, okay. In this way it gets a free ride, और इस तरीके से जो बीज हैं एक जगह से दूसरी जगह मुफ्त में पहुंचते हैं, ओके, फ्री राइड बोल रहे हैं इसलिए इनको, okay. Now did you get any new idea from these seeds? आपको इन बीजों को देखकर कोई, uh, uh, आपके मन में, uh, कुछ नया आइडिया आया क्या? ओके, अब देखें, read how the idea of Velcro came to George Mestral. अब आपको देखो कि, अ, जॉर्ज, अ, जो मेस्ट्रल थे उनको वेलक्रो का आइडिया कैसे आया, ओके। अब हम समझेंगे कि वेलक्रो क्या होता है, तो इस स्टोरी में हम लोग यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक स्लीपर टाइप बनी हुई है, तो आप इसमें देखें ये चिपकने वाली है ना, जब भी आप इसको पहनते हैं उसके बाद इसको यहाँ से अटैच करते हैं चिपक जाती है, फिर जब आप खोलते हैं तो चर की आवाज़ आती है, इस टाइप का है ना, ओके। तो देखें आप, आपको इस तरीके के जो बीज देखकर आपको अब समझ में आ गया होगा कि इस तरीके का आइडिया आया ना, तो यहाँ पर एक चीज़ दूसरी चीज़ से चिपक रही है, ओके, तो ये आइडिया हम भी बोल सकते हैं, ओके। ऐसे ही बीज क्या करते हैं, हमारे कपड़े से वो बीज चिपक जाते हैं, तो ये आइडिया यहाँ पर फॉलो हो रहा है ना, ये भी तो चिपक रहे हैं, जैसे बीज हमारे पैंट से चिपक जाता है, ओके, तो ये आइडिया भी आया, ओके। सो then हम देखेंगे कैसे। This happened in 1948, यह घटना, अ, 1948 की है, ओके, या फिर ये 1948 में हुआ, okay. Then one day George Mestral came back from a walk with his dog. अब एक बार क्या हुआ कि जो जॉर्ज मेस्ट्रल थे अपने डॉग के साथ, अ, डॉग को घुमाने के लिए ले जाते हैं, तो, अ, डॉग के साथ वो सैर से लौटे, लौट रहे थे, ओके।
तो क्या हुआ कि जब वो लौटे कुत्ते को घुमाने के बाद, okay, he was amazed to find seeds sticking all over his clothes. उन्होंने देखे कि कुछ बीज उनके पूरे कपड़ों में चिपके हुए हैं। ओके, तो आ, वो हैरान हो गए। He was amazed, वो चकित हो गए या हैरान हो गए। Okay, to find seeds sticking all over his clothes, जो उनके कपड़ों में नए इन बीजों को अपने कपड़े में चिपका देख करके वो हैरान हो गए। Okay, and on his dog's fur, और उनके जो कुत्ते की चमड़ी के ऊपर भी वो बीज चिपके हुए थे। ओके, then तो वो ये सब देख करके हैरान हो गए कि ये बीज कहाँ से आ गए, मेरे कपड़े में भी लगे हुए हैं और मेरा जो मैं डॉग को घुमाने के लिए ले गया था उसकी चमड़ी में भी चिपक के आ गए। ओके, तो he wondered what made them stick, वो आ, मतलब चकित हो गए, वो आश्चर्यचकित हो गए कि आ, कि मतलब इनको, he wondered what made them stick, किस चीज़ ने इनको चिपकने लायक बनाया। Okay, then so he observed these seeds under a microscope. उन्होंने एक माइक्रोस्कोप, एक को बोलते हैं हम सूक्ष्मदर्शी, जिससे हम छोटी-छोटी चीज़ों को भी बड़े रूप में देख सकते हैं। ओके, तो उन्होंने माइक्रोस्कोप लिया और उससे उन बीजों को ऑब्जर्व किया। He saw that the seeds had many tiny hooks which got stuck to cloths और फर। उन्होंने देखा कि जो बीज थे उनमें छोटे-छोटे हुक थे, ओके, जो अपने आप को कपड़ों से या जानवरों की खाल से चिप चिपकने में मदद करते थे। ओके, <clears throat> या फिर वो इन हुक की वजह से उनके कपड़ों से क्या अटक गए थे। Okay, then this gave Mestral the idea of making Velcro. अब यह देख करके मेस्ट्रल को आइडिया आया कि क्यों ना वेलक्रो बनाई जाए। Okay, then he made a material with similar tiny hooks that would stick. उन्होंने एक मटेरियल लिया, ओके, मटेरियल बनाया और उस मटेरियल में जैसे ही इस बीज में छोटे-छोटे हुक थे उसी टाइप के उन्होंने उसमें छोटे-छोटे हुक्स लगाए। ओके, then आप देखें जो चप्पल हमारी चिपकती है उसमें भी हुक्स टाइप के लगे रहते हैं। ओके, जब हम उनको चिपकाते हैं तो एक दूसरे से चिपक जाती हैं ना, छोटे-छोटे बिल्कुल, एक तरफ रुई टाइप की लगी रहती है, एक तरफ हुक लगे रहते हैं। ओके, तो Velcro is use to stick together many things. जो वेलक्रो का यूज किसके लिए किया जाता है कि आ, कई चीज़ों को एक, एक दूसरे में चिपकाने के लिए, जैसे कि यहाँ पर आपको ये बैग वगैरह हुए, स्कूल बैग्स, कपड़े, शूज़, बेल्ट, ये कई सारी चीज़ें आपस में चिपकने वाली भी मिलती हैं ना। ओके, तो जो वेलक्रो का यूज़ किसके लिए किया जाता है? बहुत सारी चीज़ों को आपस में चिपकाने के लिए। Okay, clothes, shoes, bags, belts और कई भी सारी चीज़ें हैं। What a way to take inspiration from nature. अब देखें आप किस तरीके से हम नेचर से भी प्रेरणा ले सकते हैं, प्रकृति से भी हम देख करके चीज़ों को परख करके हम प्रेरणा ले सकते हैं। उन्होंने देखा कि किस तरीके से ये बीज हमारे कपड़ों में या कुत्ते की खाल पर ये त्वचा पर ये चिपक गए हैं, चमड़ी पर चिपक गए हैं, तो उन्होंने उसको देख करके आइडिया आया कि हम भी ऐसी चीज़ें बना सकते हैं जो आपस में चिपक, चिपक जाएं और हमारा कोई भी काम ईजी हो जाए। ओके, तो इस स्टोरी को देख करके आप, सुन करके आपको कुछ ना कुछ नया आइडिया आया होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का कवर करेंगे। So for today, thank you for watching this video.